150 अंकों की बढ़त यहाँ पर आप देखेंगे और 100 अंकों की तेजी सेंसेक्स में भी। मिड कैप स्मॉल कैप में भी स्टॉक स्पेसिफिक मूव्स हैं, लेकिन लंबा एक वीकेंड भी आ रहा है। ऐसे में क्या कोई BTST trades बन सकते हैं? हमारे एक्सपर्ट से ये जानते हैं। ब्रजेश जी, क्या लगता है, एक लंबा वीकेंड तो है, अब क्या करना चाहिए यहाँ पर? बाजार को सिर्फ वॉच लिस्ट में डालें या फिर BTST candidates यहाँ से भी बन रहे हैं?
BTST भी है और STBT भी है,
<laughs>
बट मैं पहले STBT कहना चाहूँगा। जी इंटरटेनमेंट के अगर हम चार्ट को देखें तो जो बिकवाली देखने को मिली है वॉल्यूम के संग में, तो मेरा ऐसा मत है कि एक बार इसको आप बेच के जा सकते हैं। 242 के आसपास में ट्रेड कर रहा है, 248 का स्टॉप लॉस ले सकते हैं 232 के लिए। BTST बतौर अंबुजा सीमेंट में नज़र लगा सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। 283, 383, 383 रुपये 60 पैसे के आसपास में ट्रेड कर रहा है। 393 का टारगेट ले सकते हैं, 377 का स्टॉप लॉस ले सकते हैं। एक शेयर है, ट्रेंड थोड़ा सा नेगेटिव होता हुआ दिखा है उसमें, जो कि मारुति है। अगर हम उसके चार्ट को देखें तो थोड़ा सा एक सेल ऑफ जैसा मोड देखने को मिला है, तो उसमें भी मेरी सलाह रहेगी कि एक बार इसको आप बेच सकते हैं, लेकिन mind my word should be very very strict stop loss. 8700 के आसपास में ट्रेड कर रहा है, 8800 का आप स्टॉप लॉस लेके आप बेचिए, और जो टारगेट जो रहेगा नीचे में वो लगभग 8525 के आसपास आप देख सकते हैं। तो ये तीन स्टॉक्स हैं, दो बिकवाली के लिए और एक खरीदारी के लिए हाल फिलहाल में।
ओके, एब्सोल्युटली। STBT, BTST दोनों ही ट्रेड्स राजेश की तरफ से आते हुए। ओशो, आपकी तरफ से कोई ट्रेड आप जाते जाते लेकर जाना चाहेंगे?
और देखिए, अगर ओवरऑल मार्केट में देखें तो बहुत सारे काउंटर्स हैं जिसमें अभी भी बहुत बुलिश मूवमेंट दिख रहा है। अगर हम देखें वोल्टास में आज बहुत ज्यादा एडिशन हुआ है, तो वोल्टास को हम BTST के रूप में देख सकते हैं। अप्रोक्सीमेटली 1000 का इसका ब्रेकआउट जोन था, उसके ऊपर सस्टेनेंस दिखाई दे रहा है आज के लेवल्स पे। सो एक्सपेक्टेड रहेगा कि अगले दिन, because volume के साथ इसमें खरीदारी दिखी है आज, सो एक्सपेक्टेड रहेगा कि अगले दिन ट्यूसडे को जो नेक्स्ट ट्रेडिंग डे है उसमें अप्रोक्सीमेटली 15 से 20 पॉइंट का गेन इसमें दिख सकता है। सो ये एक काउंटर रहेगा जिसमें हम BTST भी देख सकते हैं, इवन पोजिशनल बेसिस के लिए भी वोल्टास को बहुत अच्छे से हम एक्यूमुलेट कर सकते हैं।
वोल्टास आज सुबह से अच्छी तेजी, इनफैक्ट ये स्टॉक के फंडामेंटल्स भी काफ़ी मजबूत नजर आते हैं और ऑफकोर्स BTST का कैंडिडेट तो है ही, लेकिन पोजिशनल बेसिस पर ओशो का कहना सही है, इससे लंबी अवधि के लिए भी एक बार आप लेकर चल सकते हैं। अच्छे लेवल्स पर ट्रेड कर रहा है और आगे भी तेजी के पूरा अनुमान। राजेश जी, कोई BTST trade आपसे जाना चाहेंगे?
मानसी जी, पहला स्टॉक महिंद्रा CI automotive, ये स्टॉक में काफ़ी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम बना और जिस तरीके से वीकली कैंडल यहाँ पे बनते हुए दिख रही है, हमें लगता है ये स्टॉक में नेक्स्ट वीक में भी वापस एक अच्छा मोमेंटम बनते हुए दिख सकता है। काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्राइस एक्शन यहाँ पे आए करंट वीक में देखने को मिली। हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं इसमें टारगेट 300 310 तक के।
रहे हैं आप?
राजेश जी, आपकी आवाज हम तक नहीं पहुंच रही है।
ऑडिबल?
यस, बताइए राजेश जी।
तो पहला स्टॉक होगा महिंद्रा सीआई। ये स्टॉक में हमें लगता है जिस तरीके से फॉर्मेशन बने वीकली सेटअप पे, ये स्टॉक में हम टारगेट एक्सपेक्ट कर रहे हैं नेक्स्ट वीक में 310 315 तक के, स्टॉप लॉस रखेंगे करीब 280 का। दूसरा स्टॉक जो अट्रैक्टिव लग रहा है वो है BEL का। स्टॉक में एक सस्टेन्ड बाइंग इंटरेस्ट यहाँ पे बनते हुए दिख रहा है। जिस तरीके के चार्ट स्ट्रक्चर यहाँ पे प्ले आउट हो रहे हैं, हमें लगता है BEL को भी यहाँ पे BTST के लिए लिया जा सकता है। 305 तक के अपसाइड के टारगेट आते हुए दिख सकते हैं। स्टॉप लॉस होगा करीब 283 के आसपास। तीसरा स्टॉक होगा पावर स्पेस से टोरेंट पावर का। जिस तरीके से स्टॉक ने आज प्रीवियस स्विंग हाई का आज यहाँ पे वीकली सेटअप पे ब्रेकआउट बनते हुए दिख रहा है, हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं स्टॉक में जो नेक्स्ट टारगेट बनना चाहिए करीब 595 से 605 तक के अपसाइड का टारगेट आते हुए दिख सकते हैं। तो टोरेंट पावर भी बाय करने की सलाह रहेगी। स्टॉप लॉस होगा 569 का।
ओके, तो चलिए यहाँ पर टोरेंट पावर पर करीब 4% की तेजी 578 के लेवल्स पर।